मुरादाबाद, बांगलादेश में हालाद बदतर, प्रदर्शन के दौरान कई दिन तक मेडिकल कॉलेज में फंसी रही, मुरादाबाद की सना ने सुनाया अप बीती बांगलादेश में आरक्षन के मुद्दे को लेकर हुई हिंसा के बीच, यूपी के कई छात्र फंस गए थे उत्तर प्रदेश मुरादाबाद के जिगर कॉलोनी की रहने वाली, MBBS की छात्रा सना खान ने बताया कि बांगलादेश में आरक्षन प्रोटेस्ट और हिंसा के बीच इंडियन एमबैसी ने काफी मदद की है सना खान बांगलादेश के इस्ट वेस्ट मेडिकल कॉलेज की, MBBS की थर्ड येर की छात्रा है उन्होंने बताया कि वहां आरक्षन का मुद्दा लगातार गर्माता जा रहा है आरक्षन को लेकर हिंसा हो रही थी प्रदर्शन और हिंसा के दौरान बांगलादेश की इंटरनेट और मोबाईल की सेवाएं पूरी तरह से बंद कर दी गई थी जिसकी वजह से उनका घरवालों से संपर्ट नहीं हो पाया था अब वो भारत सरकार की मदद से सकुषल बांगलादेश से अपने वतन वापस आ गई है उन्होंने बताया कि उनके हॉस्टल से कुछी कदम की दूरी पर आरक्षन को लेकर प्रदर्शन कर रहे थे ऐसी स्थिती में वो कई दिन तक हॉस्टल के रूम में ही बंद रही लेकिन सना ने हिम्मत नहीं हारी वतन की मुहबबत और घर आने की चाहने उनके तूटे हुए मनोबल को बढ़ाया और लौटने का फैसला किया सना ने अपने दोस्तों सम टिकेट बुक कर आया ऐसे में कमपनी ने भी इसका फाइदा उठाया और तीन गुना दाम पर टिकेट खरीदने पड़े अब सना अपने घर अपने परिवार के साथ हैं फिर दो दिन बात वहां पर हमारा नेट बन कर दिया वाइफाई भी बन कर दिया हम लोग घर से बात भी नहीं कर पा रहे थे घर वाले भी बहुत परिशान थे वो लोग भी नहीं सोपाते थे हम भी नहीं सोपाते थे वहां पर हमें डर रहता था कि पता नहीं कब क्या हो ज तो इसलिए गौवर्मेंट और स्टूडेंस के बीच कुछ लड़ाई हो गई थी जिस वज़े से सारे सिचुएशन क्रियेट हुई लेकिन स्टूडेंस ने वहां पे वो खड़े रहे अपने हग के लिए उन्हों इच्छे से लड़ा हमारे सारे बैच मेट्स भी उस सब में सब भी बहुत अच्छे से प्रोटेस्ट कर रहे थे लेकिन फरिशानी हम लोगों को हो रही थी क्योंकि हम लोग हॉस्टिल में रह गए थे जितने भी बेंगॉली फ्रेंड्स थे हमारे वो सब अपने घर जा चुके थे एक दो लोग बंचे लिए इंडिया के हमारे के भी टच में थे इंडियान अबसी से हमें सिक्यूरिटी भी प्रोवाइड की है एरपोर्ट जाते टाइम उन्हों ने बोला जब तुम लोग निकलोगे हमें बस का नंबर देना हम लोग रास्ते में इतनी भी तुमें पुलिस स्टेशन पढ़ेंगे हम उनसे तुमारे और उनकी वज़े से हम लोग सेफली एरपोर्ट पर पहुंचे हैं वरना एरपोर्ट तक जाते जाते भी बहुत मौल खराब था वहां पर हमने खुद देखा कार्स वगयरा सब जली पढ़ी थी और रोडस पे भी काफी मार्बल्स वगयरा पढ़े थे लगा लड़ाई का लग रहा था कि हम बहुत खतरनाग लड़ाई हुई है लेकिन अबसी का साथ था कॉलिज ने भी हमें सेक्यॉरिटी दी तो हम लोग सेफली पहुच गए ते यहां आपको अपने सहर म्रदवाद में कब आना हुआ कैसे हैं मैं अपने शहर में आई हूं 22 की रात को मेरी फ्ल अप्लाइन नमबर तो वहां पे हम उनी को कॉंटाक कर पा रहे थे हैं आई सर क्या कहना जाएंगे आप क्या से क्या वेटी से आपको कैसे संपर करा फूद दिक्केते पर्थानिया जी जब वहां हमें पता चला कि बंगलादेश में स्टूडेंट्स जो लोकली स्टूडें परेशान हुए जब महां पर नेट बिल्कुल बंगर दिया था संपर्क सुत्रामारे बिल्कुल खतम हो गया थे पूरे बंगलादेश में किसी से हमारा कोई भी संपर्क नहीं हो पा रहा था और वाट साप कैसे आप संपर्ग हुआ है तो उसमें भी अगर हम चार सो बार फ लेकिन फिर यह हुआ कि अचाना कि लोगों ने बनाया सबने प्रोग्राम इंडियन एंबेसी ने और कॉलिज जो इनका है इस ट्रेस्ट मेडिकल कॉलिज उसने इनको सपोर्ट किया और पिर इन्हों ने इसका पूरा फायदा उठाया उन्होंने बहुत महंगी टिकेट बे इंबेसी से संपड़ करते कॉलिज में बायरूड इनको ठुड़वा दिया हम यहां आर्मी ने जो आपकी लोकल आर्मी ती उसने इनको प्रोटेक्शन दिया और उसके बाद जब यहां आय तो बारागा इरट एरा घंटे बेट करना पड़ा प्लेन के लिए अपने और प् बिल्कुल जमीन में बेट गया उड़ी नहीं पाया उपर टेक्निकल इशू की वज़े से ऐसा हुआ था जिसके वज़े से पूरा परिवार और जाता ख़वर आ गया था लेकिन पर एंलाइस वालों ने जो तीन बजी की फिलाइट थी उसे और उसको आगे बढ़ाया और स साड़े साथ बजी बच्ची जो है महां से इनकी फ्लाइट में टेक आफ किया तो ग्यारा बजी यहां पर आई कि यहां पर ग्यारा बजी आगई तब उसके बाद हम लोगों ने बड़ी राहत कि सास ली लगवाब पांच-छे दिन हम लोग बर आब इसे थी वहां सामान न कब जाना चाहें कब जाएंगे अब जब भी हम लोगों को लगेगा कि सिच्वेशन स्टेविल हो गई है वहां पर महार ठीक हमें कोई खत्रा नहीं है तो अब लोग सारे एक साथ जाएंगे जितने भी बच्चे वापस होने है तो ठीक